उम्ब्रे दराज भांग के लाए थे चार दिन, दो आरजु में कट गए, दो इंतिजार में जीवन में अगर चार दिन सुकून में, हेकांत में, मौन में बिताना चाहते हैं तो ये प्लेश सबसे सुकून दायक महसूस हो सकती है खावत कहती है कि न माया मरी, न मन मरा झाले के लाए चाहते हैं झाल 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 यहां पे आटो का फोन नंबर सब दिये गए हैं और आराम से आप आटो को बुला सकते हैं अपनी सुवीदा अनुसार ज्यादा किराय नहीं लगता अगर आप चार लोग हैं सिंगल के लिए थोड़ा लगता है तो इस तरह से शिवीर खतम हो गया और सब लोग अपने अपने घर की तरफ चल पड़े अभी तो आना ही हुआ था और समय कैसा बीटा पता ही नहीं चला शुरात में जब आते हैं तो लगता है दस दिन दस दिन लेकिन लास्ट में दस दिन कैसे बीट गए पता ही नहीं चलता है यह सेंटर काफी बड़ा और सुन्दर है यह तो सिर्फ एक भाग है इसमें यह धम गिरी विपस्टन केंदर है और इसमें दो और है तपो वन बन तपो वन टू वो दुसरे तरफ से उसका रस्ता है तो दोस्तों धम गिरी विपस्टन केंदर इगत पूरी में जरूर आएं और अपने मौन का आनद ले फिर मिलेंगे नए किस्से कहानी के साथ तब तक छुपेच्छा